किसान साथियों, इस नए तरीके से करें चने की खेती और आप भी कमाए अच्छा मुनाफा। जी हाँ किसान भाइयों, चने का मंडी भाव काफ़ी अच्छा है, इस कारण किसान भाई चने की खेती से भी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। इस वीडियो में चने की बुवाई का एक ऐसा तरीका मैं आपको बताऊंगा, अगर मेरे बताए हुए तरीके से आप चने की खेती या चने की बुवाई करते हैं पैदावार अच्छी होगी और किसान भाई चने की खेती से बम्पर उत्पादन के साथ अधिक मुनाफा कमा पाएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को अन्य किसान भाइयों तक भी शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, चने की पैदावार बढ़ाने के लिए बुवाई का सही तरीका किसानों को पता होना चाहिए। चने की बुवाई आप अक्टूबर के लास्ट सप्ताह से 15 से 20 या 25 नवंबर तक चने की बुवाई कर सकते हैं। किसान भाइयों, चने की फसल में अगर आप बुवाई का सही तरीका अपनाएंगे तो बुवाई सही तरीके से करने ही उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है। किसान भाइयों, बहुत से किसान भाई चने की बुवाई सूखे खेत में करते हैं, कुछ किसान भाई पलेवा करने के बाद चने की खेती करते हैं। किसान भाइयों, आप पलेवा करने के बाद चने की खेती कर सकते हैं, क्योंकि पलेवा करने के बाद शुरुआती खरपतवार नष्ट हो जाते हैं। साथ ही चने का अंकुरण होने के बाद पानी की आवश्यकता नहीं होती है। बहुत से किसान भाई सूखे खेत में चने की बुवाई करते हैं और बाद में पानी लगाते हैं। यह तरीका भी अच्छा है, लेकिन इस तरीके से खरपतवार काफ़ी ज़्यादा उग जाते हैं, जिससे किसानों को काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर उन्हें कंट्रोल करना होता है। साथ ही चने के अंकुरण के लिए जल्दी जल्दी पानी देने की ज़रूरत पड़ जाती है। किसान भाइयों, अगर आप 2023 में चने की खेती कर रहे हैं तो मैं आपको यही बोलूँगा कि आप चने की खेती की बजाय काबुली चने की खेती करें। किसान भाइयों, काटिया चना जो चना आप लगाएंगे उसका मंडी भाव है पाँच से छः हज़ार रुपये। अगर आप काबुली चने की खेती करेंगे तो उसका भाव है बारह से पंद्रह हज़ार प्रति कुंटल। किसान भाइयों, दोनों ही चने की खेती ठीक सेम तरीके से और एक ही विधि से की जाती है। ऐसे में किसान भाई अगर मेरी बातों को मानते हैं तो आप काबुली चने की खेती कर सकते हैं। काबुली चने की खेती में भी ज़्यादा देखरेख की आवश्यकता नहीं होती है। पलेवा करने के बाद आपको काबुली चने की बुवाई करना है, अंकुरण हो जाएगा। दूसरा पानी फूल आते समय और अंतिम पानी गेटे या फल बनाते समय आप दे सकते हैं। एक बीघा में तीन से पाँच कुंटल उत्पादन निकल जाता है। मंडी भाव बारह से पंद्रह हज़ार रुपये प्रति कुंटल के आसपास है। किसान भाइयों, चने की खेती का अगर आप नया तरीका अपनाएंगे तो उत्पादन अच्छा निकलेगा। किसान भाइयों, आप काबुली चने की बुवाई करें, काटे चने की बुवाई भी आप मशीन से कर सकते हैं। पलेवा करने के बाद बुवाई करें, जिससे शुरुआती खरपतवार नष्ट हो जाएंगे। किसान भाइयों, चने की खेती से अगर अच्छा मुनाफा कमाना चाहते हैं तो आप इन बातों को फॉलो कर सकते हैं, जिससे आपको बेहतरीन उत्पादन 2023 में मिलेगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और अन्य किसान भाइयों तक भी शेयर करें। मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।